कच्छा तिन पाठ बारह समय का मुले बच्चो इस कहानी में समय के महत्व और प्रते काम को सही कर समय पर करने की सीख दी गई है बच्चो यह कहानी गांधी जी से सम्बंदित है जैसा कि आप लोग जानते हैं कि गांधी जी को महात्मा गांधी राष्ट पिता बापु भी कहा जाता है इनका योगदान भारत को स्वतंत्रता दिलाने में सबसे अधिक रहा है हमारा देश पहले गुलाम था किसका गुलाम था अंग्रेजो का गुलाम था और अंग्रेजो से हमारे देश को आजादी दिलाने में गांधी जी ने महत्पुर्न भुमी का निभाई है बच्चो अब हम इस कहानी से सम्मंधित पाठ को आगे पढ़ते हैं बात उन दिनों की है जब हमारा देश आजाद नहीं हुआ था आजाद नहीं हुआ था अर्थात हमारा देश गुलाम था किसका गुलाम था अंग्रेजो का गुलाम था महात्मा गांधी तब सावरमती आसरम में रहते थे एक दिन एक सज्जन सज्जन मतला भला आदमी गांधी जी के आसरम में पहुंचे वे पास के ही एक गाउं से आये थे जो नज़्दीक का गाउं है वही से एक बला अदमी एक अच्छा अदमी आया था उस गाउं में एक सभा होने वाली थी जिसके आयोजक वही थे सभा अर्थाथ क्या होता है जहां लोग इकठे होते हैं ठीक है, लोग जहां एकटे होते हैं, उसको सभा का जाता है, वो किसी चीज़ का भी सभा हो सकता है, और ये वेक्ति जो है, वो उस सभा का आयोजक था, ठीक है, यानि आयोजन करने वाला, आयोजक महोदे ने गांधी जी को प्रणाम किया, और आधर पुर्वक विंती की, बापु, कल साम को चार बजे हम लोगों ने अपने गाउं में एक सभा आयोजित की है, यदि आप मुख्य अतिथी बन कर भासन दे सकें, तो बड़ी कृपा होगी, अब वो वेक्ति जो है, व के पुकारा जाता था, इसलिए वह सजन चाहता था कि अगर गांधी जी सभा को संबोधित करेंगे, तो जादा लोग उनकी बातों को मानेंगे, और सभा, जो है, वो सफलता पुर्वक, सभा का काम, जो है, वो संपुर्ण हो जाएगा, तो वह वेक्ति कहता है, यदि आप म के अतिति बनकर भासन दें, तो बड़ी क्रिपा होगी, बापु ने हामी भर दी, और अपनी डायरी में तीति और समय नोट कर लिया, जैसा कि आप जानते हैं, या पाठ जो है, वो समय का मुल्य, समय से सम्बंदित है, कि समय कितना किमती है, तो गांधी जी जो है, वो अप किस समय जाना है सभा में भासन देने के लिए, उस समय को अपनी डायरी में लिख लेते हैं, आयोजक महोदे ने बापु से कहा, बापु हम कल सारे तीन बजे ही आपको लेने आ जाएंगे, और आयोजक महोदे जो है, वो बापु को आसवासन देता है, बापु को कहता है, कि सभा इस्थल के लिए बच्चों इस पाथ से सम्मंदित कुछ कठिन सब्द है जिसको तिन तिन बार आप लोग को लिखना है